आज हम बनाएँगे मूंग की दाल से बहुत ही बढ़िया, स्वादिष्ट और healthy pizza. जो लोग डाइट में हैं, उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही बढ़िया पिज़्ज़ा होने वाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसके बाद चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो ये हमने मूंग दाल ले लिया है ओवरनाइट, यानी कि रात भर के लिए हमने इसको भीगने रख दिया था। इसके बाद सुबह हमने इसका छिलका उतार लिया है, धुल के छिलका साफ़ कर लिया है। आपको कहीं कहीं छिलका दिख रहा होगा, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि मूंग की दाल का छिलका भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होता है। तो हमने मिक्सर जार में डाल दिया है मूंग की दाल और डाल दिया है हमने एक इंच टुकड़ा अदरक का, दो से तीन हमने हरी मिर्च डाल दी है। अब इसको हम पीस लेंगे, पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो जो लोग डाइटिंग कर रहे हैं उसके लिए बहुत ही बढ़िया ये पिज़्ज़ा होने वाला है। आप भर भर के पेट खा सकते हैं, उसमें कोई भी सोचने वाली, इफ़ बट करने वाली कोई बात नहीं रहेगी। आप पेट भर भर के इसको खा सकते हैं। तो दाल पेस्ट जो हमारा बन कर के तैयार हो गया है, उसको हम मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसके बाद जो पेस्ट हमारा लगा हुआ है मिक्सर जार में, उसमें चौथाई कप पानी डाल करके हम इसको भी इसी में डाल लेते हैं, क्योंकि हमको इसमें इतना पानी मिलाना ही है। तो हमने जार को धुल के जो पेस्ट चिपका हुआ था उसको भी हमने डाल लिया है। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हमें और पानी नहीं मिलाना है, इसी को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो हमने इस पेस्ट पर चौथाई कप पानी ऐड कर लिया है, इसको हम बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक को भी हम इसमें अच्छे से मिला देते हैं। इसके बाद हम जो हमें पिज़्ज़ा में सब्ज़ियाँ ऐड करनी है या जो हमारे पास सब्ज़ियाँ अवेलेबल हों, उनको हम काट करके रख लेते हैं बढ़िया से। तो ये हमारा पेस्ट बढ़िया तैयार हो गया है। पिज़्ज़ा बेस बनाने के लिए पेस्ट हमारा रेडी है। अब हम सब्ज़ियाँ तैयार कर लेते हैं कट करके। तो हमने लिया है कुछ टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च, इनको भी हमने कट कर लिया है। तो सब्ज़ियाँ हमारी तैयार हो गई हैं। अब हम जो मूंग की दाल का पेस्ट है उसमें हम मिलाएंगे एक चम्मच इनो फूड साल्ट। उधर हमने पैन गरम होने के लिए रख दिया है। ये हमारा पिज़्ज़ा सॉस है। पिज़्ज़ा सॉस हमने घर में ही बनाया है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट कर, कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर दीजिएगा, मैं इसका लिंक डाल दूँगी।
वीडियो इसका बना करके ज़रूर डालूँगी। तो ये हमने ले लिया इनो फ़ूड सॉल्ट की पाउच। इसमें से हम एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे और एक चम्मच हमने इनो फ़ूड सॉल्ट डाल दिया है। एक चम्मच हम इसके ऊपर पानी डाल देते हैं ताकि ये एक्टिवेट हो जाए और इसको हम एक ही डायरेक्शन में हल्के हाथ, एक ही डायरेक्शन में हल्के हाथों से इसको हम मिक्स कर लेते हैं। उधर हमने पैन रख दिया था गर्म होने के लिए। लो फ्लेम पर गर्म हो गया है। इसको हम इसमें बटर स्प्रेड कर देते हैं। आपको दिख रहा होगा कितने मोटी लेयर बटर की लग गई है। अब हम जो सर्विंग स्पून होता है दाल सब्ज़ी सर्व करने वाला, उससे हम दो चम्मच मोटा मोटा बैटर फैला लेते हैं। याद रखिएगा बैटर को हमें पतला नहीं फैलाना है, थिकी थिकी हमको बैटर फैलाना है, जैसे हमारा पिज़्ज़ा बेस होता है। और दो से तीन मिनट हमको इसको कुक करना होता है। दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब इसके पलटने से पहले इसमें हम सब्जियाँ लगा देते हैं, फैला देते हैं और इसके बाद हम पलटेंगे। ये प्रोसेस हमारा एक है और दूसरे तरीके का जो हम पिज़्ज़ा बनाएँगे वो मैं बाद में आपको बताऊंगी। पहले इस तरीके से मैं इस मूंग दाल का पिज़्ज़ा बना रही हूँ। अब हम इसको पलट देते हैं और दो मिनट फिर से पकाएंगे, तब उसी के साथ हमारी ये सब्जियां भी पक जाएंगी। तो हम इसको कर देते हैं डन। अब एक से दो मिनट हम और पकाएंगे ढक करके। तो मूंग की दाल से हम दो तरीके से पिज़्ज़ा बनाना आज बताने वाले हैं। तो एक से दो मिनट हो गए हैं, अब इनको हम पलट देते हैं। इसके बाद जो हमने पिज़्ज़ा सॉस तैयार की है उसको भी हम ऊपर से लगा देते हैं। चारों तरफ हम पूरे में सॉस फैला देते हैं। तो ये मेरी मूंग दाल पिज़्ज़ा की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, वीडियो देख लेते हैं, कमेंट नहीं करते और वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। और आप लोग जो है बहुत ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही healthy pizza है। जो मार्केट में पिज़्ज़ा बेस मिलता है वो अनहेल्दी होता है। लोग खाने से बचते हैं, एक आध टुकड़ा खाते हैं, ज़्यादा खाने से बचते हैं। लेकिन ये पिज़्ज़ा आप जितना भी भरपेट के खाएंगे कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आप देख रहे हैं, तीन मिनट हो गए हैं, हमारा बढ़िया सा पिज़्ज़ा तैयार हो गया है। आप अगर चीज़ नहीं डालना चाहते हैं तो आप दही भी डाल सकते हैं, उससे भी पिज़्ज़ा का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आप चीज़ नहीं मंगाना चाहते, नहीं ख़रीदना चाहते या आप चीज़ खाने से बचना चाहते हैं तो आप इसमें फ्रेश दही का यूज़ करिएगा। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, दही से भी हमारे मूंग दाल पिज़्ज़ा का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें छिड़क देते हैं ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। तो ये हमारा एक तरीके का पिज़्ज़ा बन करके तैयार हो गया है। इसको कट करके हम दिखा रहे हैं। कितना बढ़िया हमारा पिज़्ज़ा बन करके तैयार हुआ है। देख रहे हैं ना कितना बढ़िया, कितना टेस्टी, कितना healthy pizza बन करके तैयार हो गया है। ये पिज़्ज़ा भरपेट खाने में कोई संकोच नहीं होने वाला है क्योंकि ये healthy pizza है। तो कैसी लगी मेरी ये रेसिपी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब हम बनाएँगे दूसरे तरीके से पिज़्ज़ा, दूसरे, दूसरा तरीका बताने वाले हैं। तो उसी तरह हमने गरम तवे में बटर फैला लिया है और सर्विंग स्पून से हम दो स्पून डालेंगे बैटर। बैटर को हमें थिकी ही रखना है पहले के जैसे। तो तीन मिनट बाद हम देख रहे हैं कि पक गया है, इसको हम पलट देते हैं। और पलटने के बाद अब हम जो कांटा वाला चम्मच नहीं होता, फॉक होता है, उससे हम बराबर गोद देते हैं। इसके बाद हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगा देते हैं, फैला देते हैं मोटा मोटी मोटी लेयर में। इसके बाद बाकी की सब्जियाँ भी हम इसी में फैला देंगे। तो है ना ये दूसरे तरीके से, जैसे आप पिज़्ज़ा बेस से पिज़्ज़ा बनाती हैं, उस तरीके से हम इसको, हमने इसको बनाया है। तो सभी सब्जियाँ हम इसमें फैला देते हैं, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च। इसके बाद हम इसमें चीज़ ग्रेट करके डाल देंगे। ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स भी इसी के साथ छिड़क देते हैं। इसके बाद हम चीज़ ग्रेट कर देते हैं इसके ऊपर से भर भर के। तो जैसे हमारी चीज़ ग्रेट हो जाती है, इसके बाद हम इसको ढक करके दो से तीन मिनट, यानी कि चीज़ पूरी मेल्ट होने तक हम इसको पकने देते हैं। तो तीन से चार मिनट हो गए हैं। इसके बाद हम ऊपर से फिर से चिली फ्लेक्स डाल देते हैं और इसको हम निकाल लेते हैं। तो हमें, हमारा अभी बैटर बच गया है एक पिज़्ज़ा के लिए, तो उसको भी हम बनाएँगे। है ना बढ़िया सा पिज़्ज़ा हमारा। तो इसी लास्ट वाले तरीके से हमने इसको भी बना लिया है। कितना बढ़िया लग रहा है देखने में ही, मुँह में पानी आ रहा है, खा लेने का मन कर रहा है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Bye bye.